नमस्कार किसान भाईयों प्रुशी फाई के मंडी भाव अपडेट में आपका स्वागत है मैं हूँ राश्य आपके साथ आए देखते हैं मध्य प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फसलों के क्या कुछ दाम रहे तो शुरुवात हम करेंगे अगर मालवा की मंडी के साथ जहांपर सरसु के दाम 5559 रुपे रहे संत्रे के दाम 1020 रुपे रहे गेहुं के दाम 292 रुपे रहे और धनिय के दाम 5720 रुपे रहे बुपाल की मंडी में प्यास के दाम 805 रुपे रहे लहसुन के दाम 1980 रुपे रहे और गेहुं के दाम 2440 रुपे रहे इसके अलावा आप बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की देवास मंडी की जहां सोयबीन के दाम 5463 रुपे रहे गेहुं के दाम 2660 रुपे रहे इसके अलावा चने के दाम 4955 और मसूर के दाम 5351 रुपे रहे तिंडोरी की मंडी की बात करें तो यहां पर धान के दाम 1650 रुपे रहे कॉंदो के दाम 2800 रुपे रही सर्जो के दाम 4800 रुपे कुटकी के दाम 3800 रुपे और रामतिली के दाम 7300 रुपे रहे गुना की मंडी की बात करें तो यहाँ पर गेहू के दाम 2770 रुपे रहे इसके अलावा सर्जो के दाम 55500 रुपे रहे खरगोन की मंडी की बात करें तो यहाँ पर मक्के के दाम 2525 रुपे रहे कपास के दाम 7990 रुपे रहे स्वेबिन के दाम 5396 रुपे रहे गेहुं के दाम 2505 और तुर के दाम 7107 रुपे रहे वहीं सीहौर की मंडी की बात करें तो यहाँ पर स्वयबीन के दाम 5460 रुपे रहे इसके अलावा गेहों के दाम 2389 रुपे रहे मसूर के दाम 5000 लहसुन के दाम 3150 और प्यास के दाम 771 रुपे रहे इंदोर की मंडे की बात करें तो चने के दाम 12295 रुपे रहे प्यास के दाम 810 रुपे रहे इसके अलावा स्वेबीन के दाम 5,490 लैसुन के दाम 5,100 गेहूं के दाम 28,11 डॉलर चने के दाम 11,535 और मटर के दाम 3,105 रुपे रहे इसके अलावा उजेन के मंडी में आलू के दाम 1200 रुपे रहे और स्वेबीन के दाम 5,525 रुपे रहे प्यास के दाम 1025 रुपे रहे लैसुन के दाम 4,125 रुपे रहे वहीं जबलपुर की मंडी में धान के दाम 14,30 रुपे रहे इसके अलावा अन्ने फसलों की बात करें तो मुंग के दाम 6,700 रुपे रहे उड़ात के दाम 7,505 रुपे रहे चने के दाम 4,610 रुपे रहे और मक्के के दाम यहाँ पर 9,45 रुपे रहे रुपे रहे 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 चना 4,250 रुपे के दाम पर विका खरगोन की मंडी में मक्के के दाम 2,525 का पास के दाम 7,990 रुपे रहे तो किसान भाईयों यह रहा आज का मध्य प्रदेश का मंडी भाव अपडेट क्रशी से जूड़ी और भी खबरों की अपडेट के लिए आप बने रहे क्रशी फाई के साथ धन्यवाद झाल